सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 20 जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है हिंदी विषय से। और इसमें आज हम फिर से एक बार रहीम दास जी के दोहों को पढ़ेंगे और समझेंगे। जैसा कि आपको याद है, हमने पिछली worksheet में भी रहीम दास जी के दो दोहों को पढ़ा और समझा था, उनका अर्थ जाना था और वाकई ही उनके जो दोहे हैं वो हमारी ज़िंदगी से, हमारी ज़िंदगी की अच्छी बातों से जुड़े हुए हैं। वो हमें कोई ना कोई सीख देते ही देते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। बच्चों, आज हम रहीम दास जी के दोहे पढ़ेंगे और उनसे मिलने वाली सीख को अपने जीवन में भी अपनाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला दोहा है, तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पियत न पान, काहे रहीम पर काज हित, संपत्ति सच ही सुजान। एक बार फिर से समझिए, तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पियत न पान, काहे रहीम पर काज हित, संपत्ति सच है सुजान। तो इसका प्रसंग ये है कि रहीम जी परोपकारी पुरुषों का महत्व बताते हुए कहते हैं कि जिस प्रकार पेड़ अपने फल स्वयं नहीं खाते, सरोवर भी अपना पानी स्वयं नहीं पीते, उसी प्रकार परोपकारी या सज्जन पुरुष दूसरों के भले के लिए अपनी संपत्ति का संचय करते हैं, यानी उनको इकट्ठा करते हैं। अर्थात दूसरों की सहायता करने के लिए ही धन इकट्ठा करते हैं और उनकी सहायता करते हैं। तो देखा आपने कि किस तरह से परोपकारी पुरुषों का महत्व बताते हैं। उन्होंने ये इतनी अच्छी बात कही है कि जैसे पेड़ इतने फलों से लदे होने के कारण भी, के बावजूद भी वो अपने फल स्वयं नहीं खाते, इतने मीठे फल होने के बावजूद भी। और इसी तरह सरोवर जो कि पूरी दुनिया की प्यास बुझाते हैं लेकिन खुद उसका पानी नहीं पीते। तो उसी प्रकार जो परोपकारी सज्जन होते हैं, पुरुष होते हैं, वो अपना जो भी उनके पास धन है, जो भी जिस तरीके से भी वो किसी की सहायता कर सकते हैं, वो करते हैं। और इस, इसलिए उनको इनकी उपाधि दी गई है तरुवर की और सरोवर की। तो चलिए अब हम दूसरा दोहा पढ़ते हैं। थोथे बादर क्वार के ज्यों रहीम गहरात, धनी पुरुष निर्धन भये करें पाछली बात। एक बार फिर से, थोथे बादर क्वार के ज्यों रहीम गहरात, धनी पुरुष निर्धन भये करें पाछली बात। तो देखिए फिर दोबारा से हम प्रसंग इसके बारे में समझेंगे। प्रसंग किस बारे में उन्होंने कहा? रहीम जी घमंडी पुरुषों के बारे में बताते हैं कि जिस प्रकार क्वार के महीने में, क्वार जो सितंबर अक्टूबर के महीने में जब आपको दोपहर में उमस लगती है और रात को ठंड लगती है ना, तो जो दोपहर वाली जो उमस होती है सितंबर अक्टूबर के महीने में, उसको हम क्वार का महीना कहते हैं। तो जिस प्रकार क्वार के महीने में बादल सिर्फ गरजते हैं, कभी बरसते नहीं, उसी प्रकार धनी पुरुष निर्धन हो जाते हैं तो वह अपनी संपत्ति के दिनों के सम्मान की घमंड की ही बातें करते हैं, अपनी वर्तमान स्थिति को सुधारने का प्रयास बिल्कुल भी नहीं करते। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग आपको ऐसे जरूर मिल जाएंगे जो कि बस अपनी पुरानी पुरानी बातें करते थे कि हमारे ज़माने में तो हम तो ऐसा करते थे, ऐसा करते थे। अरे जो आपकी वर्तमान स्थिति है आप उस पर भी तो ध्यान कीजिए। इस यही दिखाता है कि घमंडी पुरुष केवल पिछली बातें ही करते हैं, वो वर्तमान बातें नहीं करते, अपनी वर्तमान स्थिति को नहीं सुधारते हैं। तो ये थे आज के दोहे। अब हम कुछ इन्हीं के ऊपर आधारित प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास करते हैं। तो पहला प्रश्न है कि सज्जन पुरुष की क्या पहचान है। देखिए अभी हमने समझा ही है, सज्जन व्यक्ति मन, वचन और कर्म से एक ही विचार से कार्य के प्रति सजग रहते हैं। ऐसे लोग प्रत्येक परिस्थिति में धीरज रखने वाले, परोपकार करने वाले, क्षमाशील यानी क्षमा करने वाले, मन से पवित्र और सत्पुरुषों का संग करने वाले होते हैं, यानी उनका साथ रखने वाले होते हैं। फिर इसके बाद है दूसरा प्रश्न, धनी पुरुष निर्धन हो जाते हैं तो वे क्या करते हैं? तो जब धनी मनुष्य निर्धन हो जाते हैं तो भी वे अपनी बातों को का जो पिछली बातें हैं ना, उनका बार-बार बखान करते हैं। तो आप यहाँ पर ये लिख दे, ये लिख सकते हैं कि पिछली बातें, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ आपके लिए, पिछली पिछली बातों का बार-बार बखान करता है जब धनी मनुष्य निर्धन हो जाता है तो वो क्या करता है। फिर तीसरा प्रश्न है कि क्वार के महीने में क्या होता है। क्वार के महीने में यानी सितंबर अक्टूबर के महीने में बादल गरजते तो हैं, कभी बरसते नहीं। आपने भी देखा होगा कि बादल घिर घिर कर आते हैं, लेकिन वो ऐसे बादल होते हैं जो गरजते नहीं हैं। फिर इसके बाद प्रश्न नंबर चार है, परोपकार का अर्थ दूसरों पर उपकार करना होता है, अर्थात दूसरों की सहायता करना। क्या आपने भी कभी किसी पर परोपकार किया है? अगर किया है तो विस्तार से लिखिए, और नहीं तो आप अपने घर में किसी से उससे बात करके भी इसका उत्तर ढूंढ सकते हैं। तो देखिए मेरा जो सुझाव है वो मैंने इसका उत्तर यहाँ पर लिखा हुआ है। एक बार एक बुढ़िया आंटी कहीं जाने के लिए रिक्शा वाले से बहस कर रही थी, तो मैंने जाकर पूछा कि क्या हुआ, तो वह बोली कि यह वहां तक जाने के चालीस रुपए मांग रहा है।
जबकि मेरे पास सिर्फ दस रुपए हैं। उनके पैर में बुरी तरह चोट लगी हुई थी, इसलिए वह चलकर नहीं जा सकती थी। रिक्शा वाला अपनी बात पर अड़ा था। मुझे उन पर, उनकी व्यथा पर दया आई। मैंने अपने पास से रिक्शा वाले को चालीस रुपए देकर कहा, कृपया इन्हें जहां जाना है वहां पहुंचा दें। तो अपनी समझ से मैंने परोपकार किया। और पांचवा प्रश्न बहुत ही आसान, पेड़ शब्द के तीन पर्यायवाची यानी समान अर्थ वाले शब्द लिखने हैं। तो पेड़ को हम तरु भी कहते हैं, वृक्ष भी कहते हैं और पादप भी कहते हैं। तो ये तो थी आज की worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह आसानी से worksheet को समझिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर, बार बार कहता हूँ, पूरी मेहनत के साथ पढ़िए। लेकिन अगर आपको कोरोना वायरस से भी बचना है तो मास्क तो जरूर जरूर लगा के रखिए, क्योंकि भाई जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। धन्यवाद।